पहले हमारी गाड़ी के glove box lamp, rear cabin light जो कि हमने खुद इंस्टॉल करी थी, और Boot lamp, इन तीनों ही लाइट में हेलोजन बल्ब था जिसकी येलोइश रोशनी है। तो इन तीनों बल्ब को हमने LED बल्ब से रिप्लेस कर दिया जिसकी White लाइट है। साथ ही अब ब्राइटनेस भी इंक्रीज हो गई है, आप चेकआउट कर सकते हो। Hi guys, welcome back to our channel Kar DIY। आज फिर से हाजिर है लेके एक नई DIY वीडियो। ये वीडियो एक जेनरिक DIY वीडियो होने वाली है। आपके पास चाहे कोई भी गाड़ी हो, आप उसमें ये DIY आसानी से घर पे ही कर पाओगे। ये जो वीडियो है ये काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, बहुत कुछ आपको सीखने को मिलने वाला है इस वीडियो में। अगर बात करें positioning lamp, cabin lamp, glove box lamp, boot lamp या फिर लाइसेंस प्लेट लैम्प की, तो इन सब में आपको एक छोटा सा हेलोजन बल्ब मिलता है जो कि दिखने में कुछ इस तरीके का होता है। ECE Economic Commission for Europe standard के अकॉर्डिंग ये एक 5W5 bulb है। W का मतलब है wedge type and 5W का मतलब है 5 वॉट्स का है। इनको वेज बल्ब इसलिए बोलते हैं क्योंकि इनका जो बेस होता है वो वेज शेप का होता है। और बात करें अगर इनके Connector की, तो आप नीचे देख सकते हो एक वायर अंदर जा रहा है और वही वायर दूसरे एंड से बाहर आके बैंड हो रहा है बेस पे। W5W को T10bulb भी बोलते हैं अमेरिकन स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग, जहाँ पे 10 mm डायमीटर होता है बल्ब का और इसका एक न्यूमेरिकल कोड भी है 2825। वेज बल्ब भी काफ़ी तरीके के होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट वॉट्स के आते हैं, डिफरेंट साइज़ के आते हैं। इवन जो बेस होता है इन बल्ब का वो भी डिफरेंट होता है। बट कुछ बल्ब ऐसे भी हैं जैसे W3W, W5W दोनों दिखने में एक जैसे हैं, बेस भी सेम है पर डिफरेंट what के होते हैं। पर इसको हम ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे इस वीडियो में। और आज की इस वीडियो में हम ये हेलोजन बल्ब को रिप्लेस करके इसकी जगह ये LED बल्ब लगाने वाले हैं। पर हम ये कर क्यों रहे हैं, इसका फ़ायदा क्या है? तो इसका जो सबसे मेन फ़ायदा है वो है ब्राइटनेस। इन बल्ब की ब्राइटनेस ज़्यादा होती है हेलोजन बल्ब से। दूसरा एस्थेटिक्स, आपकी गाड़ी में White लाइट ज़्यादा अच्छी लगती है in comparison to halogen bulb की येलोइश लाइट से। तीसरा, LED बल्ब कम पावर कंज्यूम करते हैं। हेलोजन बल्ब 5 वोट्स का है, वहीं पे ये LED बल्ब 1 वोट का है। और लास्ट पॉइंट है लॉन्ग लाइफ। LED बल्ब की लाइफ ज़्यादा लंबी होती है इन कंपैरिजन टू ये हेलोजन बल्ब। अब अगला क्वेश्चन आता है कि आप कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हो इन बल्ब्स को। तो यहाँ पे आप बॉक्स पे देख सकते हो, आप इन्हें अपने signal lamps, positioning lamp, interior lamps, dashboard lamps, glove box compartment, licence plate और ट्रंक लैंप में यूज़ कर सकते हो। अब बात आती है कि आपकी गाड़ी में कौन सा बल्ब है, आपको कैसे पता लगेगा, क्योंकि हो सकता है जो बल्ब मैंने आपको अभी दिखाया W5W उसके अलावा कोई और बल्ब आपकी गाड़ी में लगा हो। तो आपको चेक करनी है अपनी ऑनर्स मैनुअल। तो जैसा कि आप नेक्सॉन की ऑनर्स मैनुअल में देख सकते हो, Glove box lamp में भी W5W bulb है और पीछे Boot lamp में भी W5W bulb है। सिमिलरली आपको भी चेक करना है कि आपकी गाड़ी में कौन सा बल्ब लगा हुआ है। अब बात आती है कि आपको कौन से LED बल्ब बाय करने चाहिए।
तो ये दो ऑप्शन है मेरे पास, ये दोनों ऑप्शन मैं आज आपको अपनी गाड़ी में लगा के दिखाऊंगा। ये है Osram ब्रांड के LED बल्ब्स और ये है excelite ब्रांड के LED बल्ब्स। ये आपको आसानी से अमेज़ोन पे मिल जाएंगे, ये मैंने मार्केट से ख़रीदे हैं, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। अब बात करते हैं इनके प्राइस की। तो अगर बात करें Osram वाले बल्ब की तो इसकी एमआरपी है फोर एट्टी रुपीज़। वहीं पे जो excelite वाला बल्ब है इसकी एमआरपी है थ्री सिक्सटी सिक्स रुपीज़। तो इनमें से आप कोई भी बल्ब अपने अकॉर्डिंग खरीद सकते हो। अब चलते हैं वीडियो के मेन पार्ट पे और देखते हैं कि इनको रिप्लेस कैसे करना है। अब स्टार्ट करते हैं Glove box lamp से। अब जो ये लैंप है ये जब Glove box निकलता है तभी आसानी से निकल पाता है, पर इसका तरीका है मेरे पास। ये मेरे पास छोटे एक प्राई टूल है और यहाँ पे एक मार्क होता है। Glove box में दिखाना थोड़ा मुश्किल है, मैं आपको जब पीछे का बल्ब चेंज करेंगे तब दिखाएंगे। यहाँ पे एक छोटी सी कटिंग होती है, इसके अंदर मैं इस प्राई टूल को डाल के और प्रेस करूँगा और एक लॉक होता है लाइट के अंदर, वो प्रेस हो जाएगा और ये लाइट आसानी से नीचे आ जाएगी। मैं आपको करके दिखा देता हूँ। तो कुछ इस तरीके से ये नीचे आ जाता है और ये लॉक था जिसकी मैं बात कर रहा था, ये लॉक हमें प्रेस करना पड़ता है अंदर की तरफ। और आप देख सकते हैं इसके अंदर हेलोजन बल्ब है। ये बल्ब अभी काफ़ी गर्म होगा तो इसको आपको आराम से निकालना है। साथ ही जब हमने ये लाइट इंस्टॉल करी थी तब मेरे पास इसके प्रॉपर कनेक्टर्स नहीं थे, तो सिर्फ मैंने यहाँ पे थिम्बल्स लगा के उनके ऊपर श्रिंक ट्यूब लगा दी थी। तो मैं सोच रहा हूँ अभी यहाँ पे कनेक्टर्स भी लगा दूँ। कनेक्टर्स अब हमारे पास अवेलेबल है, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका भी लिंक मिल जाएगा। और इसको बल्ब को हम रिप्लेस करते हैं। अब ये आप देख रहे हैं यहाँ पे दो पत्तियाँ हैं, ये पत्तियों के साथ ही ये बल्ब अटका होता है। बल्ब को आगे पुश करेंगे और ये निकल आएगा। ये देख सकते हैं जो बल्ब मैंने आपको दिखाया था ये बल्ब वैसा ही है, बिल्कुल सेम। जैसा कि मैंने आपको बताया था जो बल्ब है उसका जो बेस है वो वेज शेप में होता है और जो ये यहाँ पे Connector है इसका यहाँ पे पत्तियां हैं, दो ऊपर और दो नीचे की तरफ। ये स्प्रिंग लोडेड होती है। स्प्रिंग लोडेड का मतलब है कि ये दबा के रखती है बल्ब को और जो बल्ब का बेस है वो यहाँ पे जाके फंस जाता है। तो ये जो थिम्बल थे ये थिम्बल हमने हटा दिए हैं और इसकी जगह हमने ये प्रॉपर Connector लगाया है जो कि इसके अंदर बिल्कुल परफेक्टली फिट होता है इस तरीके से। और अब बारी आती है ये LED bulb खोलने की। तो एक LED bulb निकाल लेते हैं और ये जो LED bulb है ये बिल्कुल सेम साइज़ का है इसके, आप देख सकते हैं दोनों बल्ब। अब जैसे ही हम ये वाला बल्ब इंसर्ट करेंगे Connector के अंदर तो बल्ब ऑन हो जाएगा, आप देख सकते हैं। आपको बताया था स्प्रिंग लोडेड Connector है तो आपको थोड़ा टाइटली इसके अंदर पुश करना पड़ेगा इसे इस तरीके से। अब ये कितनी भी लाइट हिलेगी तो ये बल्ब निकलेगा नहीं और आप देख सकते हैं अभी से ये कितना शानदार लग रहा है। बस अब इसको हम वापस से अंदर लगा देंगे। वायर को अंदर पुश कर रहा हूँ मैं।
और ये हो गया। और आप लाइट देखिए कितनी अच्छी लग रही है अब ये लाइट। और अब बारी आती है रियर केबिन लाइट की। तो ये हमने खुद ही इंस्टॉल करी थी। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर आ रहे आई बटन पे क्लिक करके आप वो वीडियो चेकआउट कर सकते हो कि कैसे हमने खुद से ये लाइट इंस्टॉल करी। अब इसको निकालने के लिए कुछ भी नहीं है, बस हमें एक साइड से इसे पकड़ के खींचना है कुछ इस तरीके से और ये बाहर आ जाएगी। और जो इसका Connector है वो हम डिसएंगेज कर देंगे। तो इसका बल्ब चेंज करना इतना स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं है। यहाँ पे कवर लगा हुआ है, हमें ये कवर रिमूव करना पड़ेगा। यहाँ पे कुछ स्क्रू भी है, एक यहाँ पे है, एक यहाँ पे है। तो ये स्क्रू खोल के ये कवर हटाएंगे जिसके अंदर हमें बल्ब मिलेगा और बल्ब रिप्लेस करेंगे। तो इसको खोल लेता हूँ कवर को। तो ये दोनों स्क्रू खोलने के बाद ये कवर हमें हटाना है और कवर यहाँ पे थोड़ा सा चिपका हुआ है, साथ ही यहाँ पे एक पत्ती लगी हुई है जो कि हमें इस तरीके से निकालनी है। और आप यहाँ पे देख सकते हो ये बल्ब है अपना। तो आपको पहले ध्यान देना है गर्म ना हो बल्ब, गर्म बल्ब पे हमें डायरेक्ट हाथ नहीं लगाना है। तो यहाँ पे मैं एक स्क्रू ड्राइवर का यूज़ करके इस बल्ब को आगे की तरफ पुश कर रहा हूँ। इस तरीके से ये बल्ब निकल जाएगा। और ये भी वही सेम बल्ब है जो वीडियो की स्टार्टिंग में आपको दिखाया था। इसकी जगह अब हम LED bulb लगाएंगे। तो ये LED bulb हमने लगा दिया है। अब इसको पीछे की तरफ हम पुश कर देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो ये मेटल की ब्रैकेट लगी हुई है, तो इसको हमें थोड़ा सा चौड़ा करना पड़ेगा ताकि ये बल्ब अंदर जा पाए कुछ इस तरीके से। और इस बल्ब में नेगेटिव पॉजिटिव का आपको ध्यान रखना है, वो आपको लगा के ही पता लगेगा। लगा के बल्ब को एक बार आप टेस्ट कर लें कि बल्ब जल रहा है या नहीं जल रहा है। हो सकता है आप फिट करके वापस लगा दें और ये जले ही ना, तो नेगेटिव पॉजिटिव का इसमें ध्यान रखना है आपको। अब हम इस कवर को वापस इस मेन यूनिट में लगा के बंद कर देते हैं। अब सॉकेट में हम लाइट को वापस से लगाएंगे कुछ इस तरीके से और एक बार टेस्ट करके देखेंगे। आप देख सकते हैं ऑन हो रही है। और वायर को वापस से इस तरीके से अंदर डालेंगे और लाइट को अंदर हम पुश कर देंगे और लाइट ये लग गई है ऑन और इस तरीके से ऑफ। और जैसे ही दरवाज़ा खुलेगा तब भी ऑन होगी कुछ इस तरीके से। अब बारी आती है Boot lamp की। तो मैं आपको कह रहा था कि मैं पीछे जाके आपको बताऊंगा कि आप कैसे खोल सकते हो। तो यहाँ पे एक पॉइंट होता है, आप यहाँ पे देखेंगे, इस साइड कैमरा ला के आपको थोड़ा सा दिखाता हूँ कि यहाँ पे इस तरफ एक कट लगा होता है। इस कट में आपको प्राई टूल डालना है इस तरीके से और अंदर जो लॉक है उसे पुश करना है। वैसे तो आप यहाँ पे एक कवर है, इसको रिमूव करके भी निकाल सकते हो। यहाँ पे पीछे हाथ डाल के आप इसको पुश कर सकते हो और ये लाइट आगे की तरफ निकल आएगी। दिखाता हूँ कैसे, कुछ इस तरीके से।
ये लाइट बाहर आ गई। पर अगर आपकी गाड़ी में इस तरीके का पैनल नहीं है कि आप इसको बाहर निकाल पाएँ, तो यहाँ पे जो ये लॉक है इसमें आपको प्राई टूल लगा के और तब इसको खोलना है। ये लाइट को हमने सॉकेट से निकाल लिया है। अब आप लाइट को देखेंगे तो पीछे यहाँ पे भी कवर लगा हुआ है और ये कवर रिमूव नहीं हो सकता, ये चिपकाया हुआ है कवर। तो मैं कोशिश करूँगा कि मैं यहीं से बल्ब को पीछे से पुश करूँ और निकाल लूँ, यहाँ से जो स्पेस दिया गया है, और यहीं से उंगली डाल के जो नया वाला बल्ब है उसको लगाऊँ, क्योंकि कोई फ़ायदा नहीं है इस कवर को हटाने का। कोशिश करेंगे तो हो सकता है ये लाइट भी क्रैक हो जाए। तो मैं ये निकाल के और LED बल्ब लगा देता हूँ। तो मैंने बल्ब को यहाँ से पीछे से इस तरीके से यहाँ से पुश किया, ये पॉइंटेड है और ये बल्ब अब यहाँ पे आ गया है बाहर। ये भी वही सेम बल्ब है, इस पे भी वही W5W लिखा हुआ है और इसमें ये एक्सेलाइट वाला LED बल्ब लगा रहे हैं। इसके अंदर हम इसको घुसाने की कोशिश करेंगे। थोड़ा सा टिपिकल टास्क है, पर देखते हैं कि कैसे करते हैं। तो ये LED बल्ब आप देख सकते हो, मैंने एक उंगली यहाँ से डाली और एक उंगली यहाँ से डाल के इसको अंदर बैठा दिया है प्रॉपरली, और इसको यहाँ पे अब लगा के देखते हैं। तो आप देख सकते हैं ये ऑन हो गया है। तो इस तरीके की अब ये लाइट हो गई है, इसको वापस से लगा देते हैं और जो कवर निकाला था ये भी लगा देते हैं। तो आप देख सकते हैं अब ये लाइट कुछ ऐसी हो गई है और मेरी हालत कुछ ऐसी हो गई है पसीने से। तो गाइज इस वीडियो में आपने देखा कि कैसे हमने हेलोजन बल्ब्स को रिप्लेस करके LED बल्ब्स लगाए और LED बल्ब लगने के बाद कितने सही लग रहे थे वो, और ब्राइटनेस तो इंक्रीज़ हो ही गई है। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रही होगी। अगर यूज़फुल लगी है वीडियो तो वीडियो तो लाइक करनी ही है, साथ ही हमारा चैनल भी सब्सक्राइब करना है। और अगर आप इंस्टाग्राम पे हैं और आप हमें फॉलो करते हैं और हमारी बताई हुई DIY वीडियोस को फॉलो करके आप भी अपनी गाड़ी में वो DIY करते हैं तो आप हमें इंस्टाग्राम पे टैग कर सकते हैं, जिसे देख के हमें काफ़ी अच्छा लगता है और मोटिवेशन मिलती है। Thank you.